Hello friends, welcome to JANI TALKS. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे HPU Bed Entrance का एग्ज़ाम, जिसका हम जीके सेक्शन जो है दोस्तों वो पहले डिस्कस कर चुके हैं। अगर वो आपने वीडियो नहीं देखी है तो जल्दी से जाइए पहले उस वीडियो को देख लीजिए। उसके बाद हम इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों Hindi और English Section के 20 और 20 40 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को पहले प्रश्न से। अगर दोस्तों आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी एक लाइक अवश्य कर दें। फर्स्ट क्वेश्चन इज, मूर्धन्य व्यंजन है, तो आपको बताना है इनमें से मूर्धन्य व्यंजन कौन सा है। तो इसमें जो मूर्धन्य व्यंजन है दोस्तों वो है ट, तो ऑप्शन इसका ए जो है वो सही हो जाएगा। ट जो है वो एक मूर्धन्य व्यंजन है। मूर्धन्य व्यंजन में आते हैं दोस्तों जैसे शॉर्ट ट्रिक इसके लिए याद करने के लिए है वो है रिटरस। तो रिटरस से आपने याद रखना है, एक री आ गया और उसके बाद टवर्ग पूरा, फिर र और श जो है दोस्तों ये आ गए आपके मूर्धन्य व्यंजन में। नेक्स्ट है परिमाणवाचक विशेषण आपको बताना है। तो इसमें जो परिमाणवाचक विशेषण हो जाएगा वो हो जाएगा 5 किलो, ऑप्शन सी सही हो जाएगा 5 किलो। नेक्स्ट है अधिकरण की विभक्ति है। तो दोस्तों कारक आपने पढ़े होंगे, तो इसमें अधिकरण की जो विभक्ति होती है वो होती है मे पर, ऑप्शन इसका डी जो है पर इसका सही आंसर हो जाएगा। कर्ता ने कर्म को संप्रदान के लिए करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से जुदाई के अर्थ में संबोधन सॉरी संबंध का आता है का के की अधिकरण में पर और संबोधन हे अरे भो, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है आलस्य शब्द का आपको विशेषण बताना है। तो आलस्य शब्द का जो विशेषण होगा वो होगा आलसी, ऑप्शन डी सही हो जाएगा आलसी। नेक्स्ट है बाल का स्त्रीलिंग है, तो बाल का जो स्त्रीलिंग है वो है बाला, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपको साधु का स्त्रीलिंग बताना है। साधु का स्त्रीलिंग हो जाएगा साध्वी, तो इसका जो ऑप्शन है सी इसका सही हो जाएगा साध्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित विकल्पों में से सकर्मक क्रिया का चयन कीजिए। तो इसमें जो सकर्मक क्रिया हो जाएगी वो हो जाएगी पिघलना, ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा पिघलना। नेक्स्ट है जिन शब्दों में प्रयोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता है उन्हें कहा जाता है। तो दोस्तों उन्हें कहा जाता है अविकारी शब्द, ऑप्शन सी सही हो जाएगा अविकारी शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है तालव्य व्यंजन आपको बताना है। तो उच्चारण स्थान से ये दूसरा प्रश्न है। तालव्य व्यंजन, तो दोस-, दोस्तों तालव्य व्यंजन है, इसमें जो तवर्ग है वो आता है, इसमें तवर्ग आता है, तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। त थ द ध जो है ये तालव्य व्यंजन है, बाकी ट जो है दोस्तों ये मूर्धन्य व्यंजन है। प जो आता है, ए, प आपका आता है, इसका जो उच्चारण स्थान होता है वो होता है ओष्ठ, और चवर्ग जो आता है ये आता है आपका सॉरी दोस्तों, यहाँ पर इसका ऑप्शन सी होगा, तालव्य व्यंजन जो है ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। इसमें च छ च जो है ये आपके तालव्य व्यंजन में आते हैं और जो तवर्ग है दोस्तों इसका तो उच्चारण स्थान जो होता है वो दंत होता है। तो इसमें इसने लड़के ने मार्क किया हुआ था और मैंने उसी के ऊपर मार्क कर दिया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्म तत्सम शब्द आपको बताना है। तो तत्सम शब्द जो है इसमें वो है पूर्ण, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। चूर्ण जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, चूर्ण जो है ये तत्सम शब्द है। नेक्स्ट है, हास्य पद का आपको संधि विच्छेद बताना है। तो हास्य पद का जो संधि विच्छेद होगा वो होगा हास्य प्लस आस्पद, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, सुधांशु का आपको बताना है, सुधा प्लस अंशु जो है ये कौन सी संधि का एग्जाम्पल है? तो ये है दोस्तों दीर्घ संधि का एग्जाम्पल, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, दीर्घ संधि। नेक्स्ट है, मिलावट में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? तो मिलावट में जो प्रत्यय है वो है आबट, ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, आबट। नेक्स्ट है, एक प्रत्यय जोड़कर बनाया गया शब्द है। तो इसमें एक जो प्रत्यय लगा है वो लगा है दोस्तों दैनिक में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। प्रत्येक में जो इसमें प्रत्येक बनता है प्रति प्लस एक से बनता है, तो इसमें एक, एक प्रत्यय है। नेक्स्ट है, दुबला शब्द में उपसर्ग है। तो दुबला में जो उपसर्ग है दोस्तों वो है दू उपसर्ग होगा, इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, दू इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट आपको दोस्तों एक पद्यांश गद्यांश दिया हुआ था, इससे पढ़ के आपने इसके प्रश्न छांटने थे, तो हम प्रश्नों को हमने सॉल्व कर लिया है। तो जन संकुल का यहाँ पर आपसे पूछा है आशय क्या है, तो जन संकुल का आशय होता है दोस्तों भीड़ भरा, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, भीड़ भरा। नेक्स्ट है, आम की छतनार डालियों के कारण क्या होता था? तो ये होता था दोस्तों यात्रियों की थकान मिटती थी, ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, शाखाहीन रसहीन शुष्क वृक्ष को क्या कहा जाता है? जिसमें कहा गया है ठूंठ वृक्ष, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठूंठ वृक्ष। नेक्स्ट है, आम के वृक्ष के सामने पीपल और बरगद के शरमाने का क्या कारण था? तो इसका कारण था दोस्तों हवा की आवाज़ सुनाई देना, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आम के अभागेपन में संभवतः एक ही सुखद अपवाद था, वो था संज्ञा का लुप्त हो जाना, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा, संज्ञा का लुप्त हो जाना। नेक्स्ट है, अब English Section शुरू है, तो दोस्तों इसमें आपको बताना है रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड इसमें कौन सा है। तो इसमें रॉन्गली स्पेल्ड जो वर्ड है वो है रेलिवेंट। रेलिवेंट की स्पेलिंग होती है R E L E B A N T होती है, यहाँ पर ई है तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट है, इसमें जो रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड है नेक्स्ट में वो है दोस्तों बोसीफेरेट। बोसीफेरेट नहीं होता है, बोसीफेरस होता है, तो ऑप्शन इसका डी इनकरेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है, तो one word substitution a man who waste his money on luxury, तो इसके लिए वन वर्ड होगा दोस्तों एक्स्ट्रा बेजेंट, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, एक्स्ट्रा बेजेंट। नेक्स्ट है, What word from the following given word would use to represent a doctor who specialist in disease of the nose. तो नोज, अ, के स्पेशलिस्ट डॉक्टर को कहा जाता है रिनोलॉजिस्ट। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, रिनोलॉजिस्ट। नेक्स्ट है, in a politically enlightened community neither the kings nor gods have anything to say. तो एनलाइटेंड का अर्थ होता है दोस्तों, इसका अर्थ होता है जैसे प्रबुद्ध, यानी कि एक काफ़ी ज्ञानी, अ, ज्ञान, अ, इसको बोल सकते हैं, अ, ज्ञान से पूर्ण। तो इसके लिए जो पूछा गया है यहाँ पर ऑपोजिट मीनिंग बताना है, तो इसका ऑपोजिट हो जाएगा दोस्तों अनएजुकेटेड या फिर, अ, अनएजुकेटेड इसका शिक्षित हो जाएगा। तो इसमें स्टूपिड भी हो सकता है, अनलाइटेड होता है दोस्तों जैसे प्रबुद्ध, तो इसका स्टूपिड भी हो सकता है और अनएजुकेटेड भी हो सकता है। नेक्स्ट है, select the correct representation of the word और the phrase, he took the decision of his own accord. तो इसके लिए जो सही वर्ड होगा वो होगा विलिंगली, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा विलिंगली। नेक्स्ट है, the worker are hell bent at getting what is due to them. तो इसके लिए hell bent upon getting, option C इसका सही हो जाएगा, अपॉन का यूज़ किया जाएगा, hell bent upon getting. Next है, fill in the blank with the correct word from the following. The miser gaze dash dash at the pile of gold coin in the front of him. तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, एविडली, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, select the pair which has the same relationship. दोस्तों जैसे ग्रेन का सॉल्ट से है तो वैसे होगा ब्लेड का ग्रास से, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, ए एनालॉगी से संबंधित है। नेक्स्ट है, the select pair which has same relationship. तो लाइट ब्लाइंड, लाइट का, लाइट के लिए अगर ब्लाइंड है दोस्तों तो इसके लिए स्पीच के लिए डम होगा, तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, fill in the blank with the correct word from the following. तो यहाँ पर आपको बताना है, करेक्ट फिल करना है word. Our teacher, our sir teaches mathematics besides English. तो दोस्तों हमारे टीचर जो है मैथमेटिक्स के अलावा, बिसाइड्स का अर्थ होता है, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, बिसाइड्स का इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, please come dash dash the bathroom. तो please come out of the bathroom, option A सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, find out the antonym of underlined word. तो फोरमोस्ट का अर्थ होता है दोस्तों जैसे बहुत ही महत्वपूर्ण, तो इसके लिए एंटोनिम वर्ड हो जाएगा अनइम्पोर्टेंट, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, he dash dash for you all day, he still waiting now. He has waited, option इसका बी सही हो जाएगा, he has waited for you all day, he is still waiting now. Next है, the grapes are now dash dash enough to be picked. तो दोस्तों grapes are now ripe enough यानी कि पक गए हैं, ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा, the grapes are now ripe enough to be picked.
नेक्स्ट है, तो यहाँ पर भी आपको पैसेज दिया हुआ है, इसको आपको ने ध्यान से पढ़ा होगा और आप इसके आंसर करे होंगे। मैं इसके आंसर आपको बताता हूँ। What can automatically help to reduce admission, इसका ऑप्शन सी होगा सिलेक्टिव एडमिशन। नेक्स्ट है many of the new college are, तो दोस्तों many of new college are factories producing degree holder, option C इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हाउ कैन टीचर्स आर, तो दोस्तों teacher are teacher are by arranging refresher course, option इसका ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the author is in favour of restricting college admission when the teacher student ratio is reduced, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है द फ्रेज, फ्रेज दी हुई है आपको बैकसेट प्रॉब्लम, तो इसका जो सही मीनिंग होता है वो होता है दोस्तों ए डिफिकल्ट प्रॉब्लम, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा ए डिफिकल्ट प्रॉब्लम। तो दोस्तों Hindi और English Section भी हमने कंप्लीट कर लिया है। तो thanks for watching, God bless you all.